नमस्कार friends, welcome back to my channel. Friends, ये जो आज बेबी ड्रेस मैं आपको बनाना बता रही हूँ, ये ड्रेस हाफ मीटर से भी कम कपड़े में बन करके रेडी हो जाएगी। जैसे मैं आपको यहाँ पे नाप करके दिखा रही हूँ, ये कपड़ा है ट्वेंटी बाई ट्वेंटी सिक्स का। तो इसमें सबसे पहले हम टॉप की cutting करेंगे, उसके लिए हम ट्वेल्व इंच पे मार्किंग करेंगे और इस कपड़े को यहाँ से मार्किंग के ऊपर से कट करके अलग कर लेंगे। अब हमने कपड़े को टर्न किया है, लेंथ हम लेंगे इसका थर्टीन इंच और जो ट्वेल्व इंच है वो इसका विड्थ रहेगा। इसको फोर लेयर में फोल्ड करेंगे और यहाँ पे मार्किंग स्टार्ट करेंगे। Shoulder four inch, neck width है two point five inch, arm hole हमने लिया है थ्री पॉइंट फाइव इंच और जो इसका राउंड है, फिटिंग है वो टेन इंच है। तो फाइव इंच पे यहाँ पे मार्किंग किया है, एक्स्ट्रा कपड़ा सिलाई में चला जाएगा अंदर। और बैक नेक है वन इंच, फ्रंट नेक है इसमें थ्री इंच। इनको यहाँ पे राउंड दे करके कट कर लेंगे। पहले वन इंच से हम इसको कट करेंगे और आर्म होल की साइड से कट कर देंगे। दोस्तों, आप भी इसी प्रकार से बच्चों के लिए सॉफ्ट ड्रेस घर पे बना सकते हैं। काफ़ी कंफर्टेबल होने के साथ साथ गर्मी के लिए प्योर कॉटन कपड़ा है तो एकदम सॉफ्ट रहेगी छोटे बच्चों के लिए। यहाँ से 1.5 इंच पे हमने इसको राउंड दिया है। अब अंडरवियर का cutting करते हैं। लेंथ 8 इंच है और विड्थ है इसका 14 इंच। तो इसको फोर लेयर में फोल्ड करेंगे। जो कमर का राउंड है उससे हमने इसको चार इंच एक्स्ट्रा रखा है। ये 6.5 इंच पे मार्किंग कर रहे हैं और इधर है सिक्स इंच, इसको इधर घुमा करके यहाँ से कट कर देंगे। आसन इसका हमने 6.5 इंच रखा है और यहाँ से फोल्ड कपड़ा है तो इसको थोड़ा सा कट कर देंगे। यहाँ से 1.5 इंच का हम राउंड देंगे। यहाँ पे वन इंच दिया है मैंने, ये भी ठीक है। दोनों की cutting हो गई है। अब stitching स्टार्ट करते हैं। पहले हम इसके शोल्डर्स को अटैच करेंगे। शोल्डर अटैच होने के बाद में आर्म होल पे हम एक तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। ये अंदर की साइड अटैच करेंगे पहले। 1.5 इंच विड्थ की यहाँ पे स्ट्रिप हमने ली है। अब इसको बाहर की साइड फोल्ड करके इसके ऊपर से सिलाई लगा देंगे। दोस्तों, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इनको शेयर ज़रूर करें। अब साइड से सिलाई लगा लेंगे, दोनों साइडों से हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे।
और उसके बाद जो नेक है फ्रंट और नीचे का जो हिस्सा है उसमें पूरे में हमको ये स्ट्रिप अटैच करना है। टू इंच विड्थ है इसका, डबल किया है और इसको भी अंदर की साइड से यानी कि उल्टा साइड से अटैच करेंगे और राइट साइड में मोड़ देंगे। और फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम इसको राइट साइड में मोड़ करके सिलाई लगा रहे हैं। आप भी दोस्तों इसी प्रकार से कोई भी सूट में से या किसी और चीज़ में कपड़ा बच जाता है तो उससे ऐसे ड्रेसेस बना सकते हैं। ये हमारा टॉप कंप्लीट हो गया है। इसमें यहाँ पे बटन हुक लगा सकते हैं। अब अंडरवियर की सिलाई कर रहे हैं। पहले हम इसका आसन की साइड से सिलाई लगाएंगे, दोनों साइड से। आसन से सिलाई लगाने के बाद नीचे की साइड में भी हम यहाँ पे तिरछा पट्टी अटैच करेंगे दोनों साइडों में। और फ्रेंड्स, ख़ास बात यह है कि जैसे मुझे सिलना आता है, अगर आपको थोड़ा बहुत भी सिलाई करना आता है तब भी आप इनको बना सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे इतना इजी तरह तरीका cutting और stitching का आप लोगों को बताती हूँ। और मैं जैसे हाथ से बना करके किसी को गिफ्ट में देती हूँ, हाँ मैं देती हूँ, ऐसा नहीं कि केवल बनाते देते हैं और लोग बड़े अच्छे से लेते भी हैं इनको और कह के भी बनवाते हैं कि हमको नहीं हाथ से ही बना के देना है, क्योंकि कपड़ा सॉफ्ट भी रहता है और पहनाने में कंफर्टेबल भी रहता है। अब नीचे की साइड से इसमें सिलाई लगा देंगे। इसके बाद हम हाफ इंच का डबल फोल्ड ऊपर लेंगे। इसमें पतले वाली इलास्टिक यहाँ पे हम डालेंगे, क्योंकि ज़्यादा मोटा रहता है तो बच्चे को गड़ता है बाद में। अब जो कमर है उससे फोर इंच कम हमने इलास्टिक लिया है और सेफ्टी पिन की सहायता से इसमें इंटर करेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा करके इसको खींच देंगे। और जो ओपन एरिया इसमें रह गया था उसके ऊपर भी हम सिलाई लगा देंगे। दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और प्लीज़ इसको लाइक और शेयर भी ज़रूर करें, क्योंकि हमें आप लोगों की हेल्प की काफ़ी ज़रूरत है। और कंटेंट्स आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर से ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा। Thank
for watching friends. तो ये रेडी हो गए।